हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं डी कोड Indian. तो फाइनली यहाँ पे डीआरडीओ के द्वारा जो पिछले एक साल से एक Anti_Covid_Drug को डेवलप करने के लिए काम चल रहा था वो अब पूरा हो गया है और DCGI के द्वारा इमरजेंसी यूज़ के लिए इस Anti_Covid_Drug को परमिशन मिल गया है। तो यहाँ पे आपको पता होगा कि जो drug controller general of India है वो देश में कोई भी मेडिसिन, कोई भी वैक्सीन के यूज के लिए परमिशन देती है। अब यहाँ पे इस Anti_Covid_Drug को भी परमिशन मिल गया है। कहा क्या जा रहा है कि जो कोविड नाइन्टीन के सीवियर पेशेंट हैं उनके इलाज में ये संजीवनी का काम करेगा। क्या है ये ड्रग, कैसे काम करेगा, आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले तो इसका नाम है यहाँ पे 2-DG, इसका पूरा नाम है 2-Deoxy-D-glucose। इसको डेवलप किया गया है डीआरडीओ के एक लैब उसके द्वारा। इसका नाम है Institute of Nuclear Medicine and Allied Science. इसके साथ ही यहाँ पे एक लेबोरेटरी है, उनके साथ मिल करके इस एंटी ड्रग को यहाँ पे डेवलप किया गया है। इसका नाम है Dr Reddy's Laboratories, Hyderabad based ये लेबोरेटरी है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे ये जो ड्रग है वो moderate to severe COVID nineteen patient के लिए है, यानी कि जिनको माइल्ड इन्फेक्शन है, जिनको कम इन्फेक्शन हुआ है, उनको ये दवाई नहीं दी जा सकती है। ये इसकी सबसे खास बात है कि इसको जिस तरीके से तैयार किया गया है, जो इसका जेनेरिक मॉलिक्यूल है और जो ग्लूकोज है, उसके थ्रू क्या होगा कि इसकी जो अवेलेबिलिटी है वो देश भर में बरकरार बरकरार रहेगी, इसकी शॉर्टेज का जो खतरा है वो नहीं होगा। तो ये इसकी सबसे खास बात है। यहाँ पे ये दवाई ओरली लिया जा सकता है, ओरली यानी कि एक पाउडर के फॉर्म में होगा, इसको पानी में मिला करके दिया जा सकता है। ये इसकी खास बात है, जैसे कि कोई इंजेक्शन वगैरह नहीं देना है इसमें। उसके अलावा अगर आगे हम बात करें कि कैसे ये काम करेगा, तो देखिए यहाँ पे वायरस किसी इंसान के जिस सेल पे इन्फेक्ट किया होगा उस सेल पे बेसिकली ये जो ड्रग है वो जमा हो जाएगा और ये काम क्या करेगा तो वायरस का जो ग्रोथ होता है, जिस हिसाब से एनर्जी को प्रोड्यूस करके वायरस जो ग्रोथ करता है उस पर ये अटैक करेगा, उसको ये बिल्कुल रोक देगा यहाँ पे। और यही चीज़ है जो इस मेडिसिन को, जो इस ड्रग को यूनिक बनाती है। जब ट्रायल्स हुआ था तो ये रिजल्ट सामने आया था कि जो इसका मॉलिक्यूल है वो काफ़ी ज़्यादा मदद कर रहा है हॉस्पिटलाइज पेशेंट को रिकवर करने में, और यहाँ पे ये रिड्यूस कर रहा है जो oxygen dependence है वो यहाँ पे जो supplemental oxygen dependence है हॉस्पिटलाइज पेशेंट को लेकर के पेशेंट में, वो यहाँ पे रिड्यूस कर रहा है। ये इसकी सबसे खास बात है। इसके अलावा अगर हम जाएं हिस्ट्री में कि किस तरीके से, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको बताया कि पिछले एक साल से डीआरडीओ के द्वारा जो है इस एंटी ड्रग के ऊपर काम चल रहा था, तो यहाँ पे अप्रैल 2020 जब हम लोग महामारी का पहला फेज़ को देख रहे थे, हमें कुछ इतना पता नहीं था, तो तभी से ही यहाँ पे डीआरडीओ के द्वारा जो है साइंटिस्ट के द्वारा centre for cellular and molecular biology CCMB Hyderabad के साथ मिल करके है इसके ऊपर काम किया जा रहा था।
रिजल्ट क्या आता है? रिजल्ट इसमें यह आता है कि जो SARS C O V two virus है, यानी कि जो कोविड नाइन्टीन है, उसके ग्रोथ को रोकने में ये जो एंटी ड्रग है वो काम कर रहा है। उसके बाद ये पहला ट्रायल में पाया जाता है। इसके बाद फेज़ टू का जो है clinical trial two D G के लिए होता है मई ट्वेंटी ट्वेंटी में। पहला अप्रैल में होता है पहला ट्रायल और दूसरा जो है यहाँ पे मई ट्वेंटी ट्वेंटी में होता है, ठीक है। दूसरा ट्रायल यहाँ पे इस ड्रग के सेफ्टी और एफिकेसी के लिए कराया जाता है। रिजल्ट क्या आता है, मई से लेकर के अक्टूबर तक जो है ये ट्रायल चलता है। इसके बाद रिजल्ट आता है कि ये पूरी तरह से सेफ है कोविड नाइन्टीन पेशेंट में और यहाँ पे सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट जो है ये दिखा रहा है कोविड नाइन्टीन के पेशेंट के रिकवरी में। उसके बाद जो ये फेज़ टू का ट्रायल सक्सेसफुल हो जाता है तो DCGI के द्वारा जो है फेज़ थ्री के clinical trial के लिए मंजूरी मिल जाती है नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में। और ये जो ट्रायल है वो दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी से लेकर के यहाँ पे मार्च ट्वेंटी वन तक, ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक जो है चलता है। दो सौ बीस कोविड नाइन्टीन के पेशेंट पे ये clinical trial कराया जाता है। देश भर में अलग-अलग हॉस्पिटल्स जो हैं कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल, वहाँ पे दिल्ली, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, यहाँ सब तो दो सौ बीस पेशेंट को लिया जाता है। इसका भी रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आता है। रिजल्ट में क्या आता है, क्लिनिकल, अ, अ, फेज़ थ्री के clinical trial के रिजल्ट में क्या आता है, significantly higher proportion of patient जो है वो इम्प्रूव हो रहे हैं। काफ़ी ज़्यादा नंबर में जो पेशेंट है कोविड नाइन्टीन के, उनमें रिकवरी का जो साइन है वो दिख रहा है और जो supplemental oxygen dependence है उससे वो पूरी तरह से फ्री हो जा रहे हैं। ये फेज़ थ्री के ट्रायल में कहा जाता है। तो यहाँ पे तीन ट्रायल होते हैं सक्सेसफुली, तीनों में जो है पॉजिटिव साइन दिखता है, इसके सेफ्टी के बारे में भी सही दिखता है, किस तरीके से ऑक्सीजन की जो डिपेंडेंसी है उसको ये कम कर देता है। इसको लेकर के फाइनली यहाँ पे अब जो हमारी DCGI है उसके द्वारा Anti covid drug को यहाँ पे डेवलप कर दिया गया है। तो दोस्तों I hope आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा कि कैसे ये काम करेगा। आज के इस वीडियो में इतना ही था। आप DCGI, D R D O के इस फैसले के बारे में क्या सोचते हैं, इस Anti covid drug के बारे में क्या सोचते हैं, हमें अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए।